नमस्कार मैं हूँ लोकिस शप्रान आप देख रहे हैं संचार जेसी बॉस वाई एमसी विश्विद्याले मीडिया इप्तक्नीकी विभाग दुआरा आजादी अमरित महुतसफ के अंतरगत राष्टे नायको को नमन की स्रिंकला चल रही हैं जिसमें आज मैं आपको एसी सक्सियत से अवगत कराऊँगा जिन्होंने किरामती की पहली मिसाल उठाई तो आईए जानते उन किरामती कारी धन्सिंग कूजर कोतवाल जी को धन्सिंग कोतवाल गूजर का जनम 27 नमबर 1817 मेरट के गाउं पांचली गूजर किसान परिवार में हुआ उनके पिता का नाम जोदा सिंग चप्राना और माता का नाम मानवरी देवी था उनके पिता गाउं के सरपंच थे धन्सिंग अपनी उच्छ सिक्सा प्राप्त करने के बाद ब्रिटी सरकार में पुलिस में भरती होकर मेरट के कोतवाल बने मेरट किरान्ती का प्रारम 10 मई 1857 को हुआ था किरान्ती की सुरुवात करने का श्रियामर सहीत कोतवाल धन्सिंग गूजर को जाता है उस दिन मेरट में दंसिंग के नेतरित में विद्रोई सेनिको और पुलिस फोर्सों ने अंग्रेजों के विरूत करांती कारी गटनाओं को अंजाम दिया दंसिंग कोतवाल जनता के संपर्क में थे उनका संदेश मिलते ही हजारों की संख्या में किरांती कारी रात में मेरट पहुच गए समस्त पश्यमी उत्तर परदेश दैरादून दिल्ली मुराजबाद बिजनोर आगरा जहासी पंजाब राजस्तान से लेकर महाराश तक के गुजरिस सुवत अंतरता संग्राम में कूद पड़े विद्रो की खबर मिलते ही आसपांस के गाउं के हजारों ग्राम में मेरट के सदर कोतवाली छेतर में जमा हो गए इसी कोतवाली में धंसिंग कुलिस प्रमुक थे तस मही 1857 को धंसिंग के नेतरित में देर रात दो बजे जेल तोड़कर 836 कैदियों को छुडा कर जेल को आग लगा दी गई छुडाए कैदी भी क्रांती में सामिल हो गई उससे पहले भीड ने पूरे सदर बजार और कैंट छेतर में जो कुछ भी अंगरीजों से जमबंदित था सब नश्ट कर दिया रात में ही विद्रोही सैनिक दिल्ली कूच कर गए और विद्रोह मेरट के देहात में फैल गई आचार्रे दिपांकर दुबार रचित कुस्तिका, स्वाधिंता अंदोलन और मेरट के नुसार पांचली के 80 लोगों को फासी की सजा दी गई गाउं गगोल के भी 9 लोगों को दसेरा की दिन फासी दे दी गई पूरे गाउं को नश्ट कर दिया, आज भी इस गाउं में दसेरा नहीं मनाया जाता मेरट करांती के 173 ता संगराम की मसाल जलाने वाले धंसिंग गूजर को तुंगरे जोने फासी पर लटका दिया मगर उनके दुआरा लगाई गई मसाल पूरे देश में फैल चुकी थी, जिसके फैलते पूरे देश में आजादी की मांग हुई इस सिरिंकला में बस इतना ही, आगे फिर मुला कात होगी नए सुवत अंतरता संगरामी के साथ, जैहित